हेलो एवरीवन, हम पढ़ रहे हैं class fourth, sorry class fifth English Alive course book chapter four trapped. That's better the girl said. वो लड़की बोलती है चलो ये बेटर है, बेचारा भालू, तुम कितने थक गए होगे। नाउ सिट एंड वेट, तुम बैठे रहो और इंतज़ार करो, मैं तुम्हें इस कुएँ से बाहर निकालती हूँ, बच्ची बोलती है ऐसा। तो फिर वो आसपास देखती है, उन बच्चों को देखती है, तो everyone held her in high regard, मतलब सब लोग उसकी बहुत इज्जत करते हैं क्योंकि वो भालू के साथ कितना अच्छा व्यवहार कर रही है, वो कितनी अच्छी समझदार बच्ची है। तो पूरे बच्चों को पता था कि जो भालू है, their bear chase would displease her, तो सबको पता है कि अगर वो भालू को परेशान करेंगे तो फिर उस लड़की को पसंद नहीं आएगा। तो फिर वो पूछती है उन बच्चों से कि तुम इस एनिमल, इस जानवर को परेशान क्यों कर रहे हो, उस इसने तो तुम्हें कुछ भी परेशानी नहीं दी है, तो तुम क्यों ऐसा कर रहे हो, यहाँ से चले जाओ, गो अवे, ठीक है। कम ऑन मीरा दीदी, we did not mean any harm, मतलब बच्चे बोलते हैं कि मीरा दीदी हम तो उसे कोई परेशान नहीं करना चाहते थे। फिर वो किसी को कहते हुए सुनती है ऐसा, भालू को डराना चाहते थे, बस यही बात थी। It was just a joke, बस यही एक जोक था। फिर वो बोलती है आई डोंट थिंक सो, मुझे तो ऐसा नहीं लगता, एक छोटे भालू को किसी वेल में घुसा देना कोई जोक नहीं हो सकता। Luckily the poor bear hasn't broke his neck. चलो उस लड़की ने बोला कि चलो अच्छा है, लकी है ये बेयर कि उसकी गर्दन नहीं टूटी है बस। Now you can help me get him out, can you get me a ladder. तो फिर वो बोलती है कि इस मेरे साथ इसको निकालने में मदद करो और मुझे एक लैडर यानी कि एक सीढ़ी ला के दो। तो एक छोटा सा बच्चा होता है जिसका नाम है लक्ष्मण, वो जल्दी भागता है और कुछ मिनटों में वापस आता है, एक लैडर अपने पीछे पीछे खींच खींच के लाता है वो। I have got a ladder he said, वो बोलता है कि मुझे एक लैडर मिल गई है। ओके वंडरफुल सेड मीरा, मतलब बहुत अच्छी बात है मीरा ने बोला। तो ये हमें मदद करेगा, help us to rescue, rescue मतलब बचा लेना, to save something. Okay the trapped animal, उस फंसे हुए जानवर की मदद करेंगे हम इससे। तो फिर वो मीरा वो सीढ़ी लगा के कुएँ के अंदर जाती है। Careful we mustn't frighten the little fellow. फिर वो बोलती है कि ध्यान से हमें उस छोटे मतलब फेलो मतलब आदमी या कुछ भी है उसको डराना नहीं है। Meera looked into the well and spoke soothingly to the bear, मतलब एकदम आराम से अच्छी ऐसी आवाज़ में बोल रही थी कि वो बेयर शांत हो जाए और अच्छा फील करे। तो ऐसे बाद में बेयर से बोल रही थी Thus, then slowly and carefully, she and Lakshman lowered the ladder into the well. The little bear growled in anxiety. He crawled at the ladder wildly. तो फिर जो लक्ष्मण और वो लड़की होती है वो सीढ़ी को नीचे डाल देते हैं वेल में ताकि वो भालू ऊपर आ सके। तो पहले तो भालू ग्रोल मतलब पूरा चिल्लाने लगता है ऐसे गुस्से में। फिर he crawl at the ladder so wildly. No no said Meera softly, it will not hurt you. तो मीरा उसे बोलती है, वो लैडर को देख के बहुत ही चिल्लाने टाइप हो जाता है ना, तो मीरा बोलती है कि नहीं नहीं चिंता मत करो, ये तुम्हें कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाएगा, ये बस एक लैडर है। Move back make room for the ladder. Move back make room for the ladder मतलब पीछे जाओ, थोड़ी जगह बनाओ लैडर के लिए। The bear stepped back and sniffed at the ladder ladder curiously. मतलब फिर जो भालू है वो पीछे स्टेप मतलब जाता है, पीछे चला जाता है और फिर उस लैडर को बहुत ही क्यूरियसली मतलब बहुत ही आश्चर्य के साथ देखता है, बहुत क्यूरियोसिटी के साथ देखता है। Slowly he tried the first step. तो फिर धीरे धीरे वो पहला स्टेप चढ़ता है, देन दूसरा चढ़ता है, देन तीसरा, और फिर वो लैडर चढ़ना शुरू कर देता है जल्दी जल्दी। जब वो पूरा मतलब उसके मिडल तक पहुँच जाता है कुएँ के, he stopped and looked the girl with trusting eyes. फिर वो रुक जाता है और उस लड़की को एकदम खुशी वाले ट्रस्ट की आँखों से देखता है। Come up she said gently. मतलब उसने प्यार से बोला कि ऊपर आ जाओ, कोई भी तुम्हें परेशान नहीं करेगा। She and Laxman moved away from the well. वो वेल से मतलब कुएँ से दूर गए और जो भालू था वो ऊपर आ गया सेफली। नहीं, फिर would the bear come up safely Meera wondered. तो मीरा उस, उससे पूछती है कि क्या वो भालू है वो सेफली आ गया? Anything could happen before that, कुछ हुआ है क्या? The ladder could slide off or it fall forward or one of its rungs could break. और ठीक है, तो मतलब कुछ हुआ तो नहीं है उसे, कहीं लैडर स्लिप होके गिर तो नहीं गई, कहीं उसका कुछ हाथ पैर या कुछ भी आ, मतलब पीछे का जो भी सीढ़ियों की जो ऐसे ऐसे होती है ना, ये टूट तो नहीं गई, कुछ हुआ तो नहीं, वो साफ सेफली आ गया। तो ये सब पूछने लगती है Meera. As they watch anxiously they heard the bear emerge about the rim of the well and then, तो मतलब ऐसे गोल सा बना होता है तो उससे बेयर बाहर आ चुका होता है। एंड then his shoulders, उसके पूरे शोल्डर्स को देखते हैं। Then he sniffed climb on rim and left the ground. तो फिर वो रिम जैसे ऐसे कुआँ है ना, तो ये ऐसे प्लेटफॉर्म रिम है, इसके ऊपर चढ़ के फिर वापस खड़ा हो गया और मीरा को देखने लगा। Go on run home she said smiling at him. बोलती है भागो अपने घर जाओ, उसे मुस्कुराते हुए कहती है। तो बेयर Got to his leg and bowed yes he did तो मतलब अपने मतलब भागने लगा, फिर वो या लक्ष्मण सॉ हिम बाउ फिर वो बाऊ मतलब एकदम सलाम टाइप नहीं होता कि हम आपको सलाम देते हैं, आप ऐसे ऐसे। तो वैसे ही वो कुछ बाऊ करने लगा मतलब झुकने लगा मीरा के सामने। Bowed to Meera and then padded down to lane the main road फिर वो भाग गया अपने घर की तरफ़ मेन रोड की तरफ़। Once he was on the road he ran through the large green fields back into the forest फिर वो रोड की तरफ़ गया तो फिर वापस रोड पे जाने से, रोड के रास्ते से ही वो अपने घर वापस जंगल में चला गया। ये था हमारा चैप्टर इसके क्वेश्चन आंसर्स चाहिए तो फिर हमारे चैनल को लाइक करिए शेयर करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर करिए और सब्सक्राइब भी करिए।